Hello everyone, welcome to learning with Gautam YouTube channel. तो आज की वीडियो हम करने वाले हैं म्यूजिक में यानी कि संगीत में वाद्य यंत्र और उनके वादक से संबंधित प्रश्नों को। इसमें इस तरह के प्रश्न होंगे जैसे आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से था, विष्णु गोविंद जोग का संबंध किस वाद्य यंत्र से था, बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से था। इस तरह के जो प्रश्न होते हैं इन्हीं को कहा जाता है वाद्य यंत्र और उनके वादक से संबंधित प्रश्न, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है हमारा, पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? यानी कि पंडित रविशंकर जो है ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो सितार बजाते थे, सितार का वा-, वादन करते थे पंडित रविशंकर, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। ठीक है, और आप लोग कंफ्यूज नहीं हो इसलिए आप लोगों को यहाँ पर फोटो भी दे दिए, दे देख सकते हैं पंडित रविशंकर का फोटो। क्या होता है आप लोगों के साथ कि अगर आप लोग जाकिर हुसैन का देखते हैं या फिर विष्णु गोविंद जोग का देखते हैं, किसी और का देखते हैं, जैसे आप लोग शिव कुमार शर्मा को देखते हैं, तो उसमें आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन कौन है कौन कौन है इसमें। इसलिए आप लोगों को साथ ही साथ फोटो भी दिखाते चलेंगे ताकि आप लोगों का ये कंफ्यूजन दूर हो जाए। जैसे ये देख सकते हैं यहाँ पंडित रविशंकर का फोटो, समझ गए। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है, जो सितार, वीणा और ईरानी तंबूरा होता है ये हिंदू मुस्लिम शैली का मिश्रण है। इसका आविष्कार किसने किया था? तो याद रखिएगा अमीर खुसरो ने किया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सितार, वीणा और ईरानी तंबूरा जो कि हिंदू मुस्लिम शैली का मिश्रण है, इसका आविष्कार किसने किया था? तो अमीर खुसरो ने किया था। यह भारत का सबसे लोकप्रिय वाद्य यंत्रों में से एक है जिसका प्रयोग शास्त्रीय संगीत से लेकर के हर संगीत में किया जाता है। समझ गए। ये जो सितार, वीणा और ईरानी तंबूरा होता है ये जो है भारत का सबसे लोकप्रिय वाद्य, वाद्य यंत्रों में से एक होता है। वाद्य यंत्र किसे कहते हैं? जो बजाने वाला यंत्र होता है, जितने भी बजाने वाला यंत्र होता है इसी को कहा जाता है वाद्य यंत्र, जिनका प्रयोग किसमें किया जाता है? तो शास्त्रीय संगीत से लेकर के हर संगीत में इसका उपयोग किया जाता है। समझ गए। चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो जाकिर हुसैन जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो तबला बजाते थे जाकिर हुसैन, तबला से संबंध है जाकिर हुसैन का, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। ये देख सकते हैं यहाँ जाकिर हुसैन जी का फोटो, याद रखिएगा जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो तबला से इनका संबंध है, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? बिस्मिल्लाह खां जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो बिस्मिल्लाह खां का संबंध सबको पता होगा शहनाई से है। शहनाई के लिए विश्वविख्यात थे कौन? तो बिस्मिल्लाह खां, यानी कि ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। और ये देख सकते हैं यहाँ बिस्मिल्लाह खां का फोटो भी। और देखिए अगर आप लोग इस सब का PDF लेना चाहते हैं उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसमें आप लोग ऑलरेडी बता चुके हैं। अगर आप लोग STET के लिए PDF लेना चाहते हैं या BPSC के लिए PDF लेना चाहते हैं तो आप लोगों को किस तरह से PDF लेना है, या फिर आप लोग जैसे ही चैनल के होम पेज पर जाइएगा तो आपको फर्स्ट वीडियो ही मिल जाएगा, पहला वीडियो ही मिल जाएगा, उसमें आपको बताए हुए कि PDF को किस तरह से लेना है। उसमें इस PDF के बारे में आपको बताए हुए कि इस PDF को भी कैसे लेना है, समझ गए। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विष्णु गोविंद जोग का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? विष्णु गोविंद जोग जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो वायलिन से संबंध है विष्णु गोविंद जोग का, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बदरुद्दीन डागर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? बदरुद्दीन डागर जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? कौन सा वाद्य यंत्र ये बजाते थे बदरुद्दीन डागर? तो यहाँ पर देख सकते हैं ये वीणा बजा रहे हैं, यानी कि इनका संबंध किससे है? तो वीणा से है। ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। देख सकते हैं इनका फोटो भी है बदरुद्दीन, बदरुद्दीन डागर का, याद रखिएगा बदरुद्दीन डागर जो इनका संबंध था वीणा से, ये वीणा बजा, बजाते थे।
अगला क्वेश्चन है, शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? शिव कुमार शर्मा देख सकते हैं यहाँ पे इनका फोटो। शिव कुमार शर्मा जो थे ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे, इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से था? तो संतूर से, संतूर वादन करते थे शिव कुमार शर्मा, यानी कि ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। ये देख सकते हैं इनका फोटो भी है। अगला क्वेश्चन है हमारा, असद अली खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? असद अली खां जो है इनका संबंध जो है किस वाद्य यंत्र से है? तो रुद्रवीणा, रुद्रवीणा से संबंध है असद अली खां का। देख सकते हैं इनका फोटो भी है रुद्रवीणा के साथ। तो असद अली खां का जो संबंध था वो रुद्रवीणा से था, यानी कि रुद्रवीणा बजाते थे असद अली खां, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। और इस तरह के जो प्रश्न होते हैं आपके STET एग्जाम की बात करें तो STET एग्जाम में आपसे 7 से 8 नंबर के इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। मैक्सिमम आपसे 10 नंबर के भी पूछ सकता है और मिनिमम तो 7-8 नंबर का पूछेगा ही। और BPSC की बात करें तो उसमें भी 5 से 6 नंबर का एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है। और अगर आप लोग म्यूजिक का अगर प्रिपरेशन किसी भी एग्जाम के लिए म्यूजिक का प्रिपरेशन करें तो ये टॉपिक एक ऐसा टॉपिक है जिससे फिक्स है कि आपके एग्जाम अगर इसको पूरा देख लेते हैं, इसमें टोटल 112 क्वेश्चन है। आज पूरा नहीं कराएंगे, इसमें थोड़ा थोड़ा करके आप लोग को एक एक करके पूरा क्वेश्चन करवा देंगे। लेकिन इस PDF को अगर आप लोग अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपके एग्जाम में फिक्स है कि इसी PDF से अगर म्यूजिक के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे आप लोग, इससे 7 से 8 क्वेश्चन तो रहेगा ही मिनिमम क्वेश्चन। मैक्सिमम आप ज़्यादा भी हो सकता है, 15-20 भी हो सकता है, लेकिन मिनिमम 7 से 8 क्वेश्चन तो रहेगा ही, चाहे आप लोग किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। ठीक है, इसमें टोटल 112 क्वेश्चन है। ये सभी क्वेश्चन आज नहीं करवाएंगे, धीरे धीरे करके आप लोग को एक एक करके करवाएंगे, क्योंकि अगर आज ही एक साथ करवा देंगे तो इसमें बहुत सारा नाम है, सभी नाम में आप लोग कंफ्यूज हो जाएगा और आप लोगों को याद नहीं रहेगा। इसलिए थोड़ा थोड़ा करके 20-25 क्वेश्चन एक दिन में करवाएंगे, जिससे आप लोग अच्छे से इसको याद कर पाएँ। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उस्ताद बंदू खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? उस्ताद बंदू खां जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो सारंगी वादन से, सारंगी बजाते थे उस्ताद बंदू खां, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। याद रखिएगा उस्ताद बंदू खां जो है इनका संबंध है सारंगी से। ये देख सकते हैं इनका फोटो भी है, किनका? उस्ताद बंदू खां का। अगला क्वेश्चन है हमारा, वह वाद्य यंत्र जिस पर उस्ताद अमजद अली खां निपुणता हासिल किए हुए थे, वो कौन सा वाद्य यंत्र है जिस पर कि उस्ताद अमजद अली खां जो थे इन्होंने महारत हासिल कर लिया था, निपुणता हासिल कर लिया था? तो सरोद पे, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। सरोद एक ऐसा वाद्य यंत्र है जिस पर कि उस्ताद अमजद अली खां जो है निपुणता हासिल कर लिए थे, महारत हासिल कर लिए थे। और ये देख सकते हैं ये फोटो है उस्ताद अमजद अली खां का, समझ गए। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है? सबसे प्राचीन यानी कि सबसे पुराना वाद्य यंत्र जो है वो कौन सा है? तो वीणा जो है सबसे प्राचीन सबसे पुराना वाद्य यंत्र माना जाता है, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो, सी हो जाएगा। ठीक है, वीणा। अगला क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, हरिप्रसाद चौरसिया ने किस क्षेत्र में प्रसिद्धि अर्जित की थी? देखिए जितना क्वेश्चन आपको करवा रहे हैं सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो, तो ये क्वेश्चन था हमारा कि हरिप्रसाद चौरसिया किस क्षेत्र में प्रसिद्धि अर्जित किए हुए थे? तो हरिप्रसाद चौरसिया जो थे वो बांसुरी वादन के क्षेत्र में प्रसिद्धि अर्जित किए हुए थे, यानी कि ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। यही सेम क्वेश्चन आप लोगों से इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि हरिप्रसाद चौरसिया कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो बांसुरी बजाते थे। और ये देख सकते हैं हरिप्रसाद चौरसिया का फोटो भी है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन संगीतकार भारत की एकमात्र महिला शहनाई वादक है? भारत में बहुत सारे पुरुष शहनाई वादक है, लेकिन भारत की एकमात्र महिला शहनाई वादक कौन है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, चार नाम दिया हुआ है, इसमें से आपको बताना है कौन है। तो देखिए गौहर खान ये नहीं है, गिरजा देवी ये भी नहीं है, कौशिकी चक्रवर्ती ये भी नहीं है, ये जो है ये जो इनका फोटो ये है बागेश्वरी कंवर, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। बागेश्वरी कंवर जो है ये भारत की एकमात्र महिला है जो कि शहनाई वादन करती है, शहनाई बजाती है। समझ गए, भा-, भारत में बहुत, बहुत सारे ऐसे पुरुष हैं जो कि शहनाई बजाते हैं, शहनाई वादन करते हैं, लेकिन बागेश्वरी कंवर जो कि देख सकते हैं इनका ये फोटो भी है, ये भारत की एकमात्र महिला स-, शहनाई वादक है। समझ गए, बागेश-, बागेश्वरी कंवर, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निखिल बनर्जी का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? निखिल बनर्जी जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो सितार से संबंध है निखिल बनर्जी का, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। निखिल बनर्जी कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे या इनका संबंध किससे है? तो याद रखिएगा सितार से, और ये देख सकते हैं इनका फोटो भी है। अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलायत खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? विलायत खां जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो याद रखिएगा विलायत खां का संबंध था सितार से, यानी कि ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। याद रखिएगा सितार वादन करते थे विलायत खां, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। देख सकते हैं इनका फोटो भी है। अगला क्वेश्चन है हमारा, बंदे हसन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? बंदे हसन जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो स-, सितार से संबंध है बंदे हसन का, यानी कि ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। देख सकते हैं इनका फोटो भी है बंदे हसन का। बंदे हसन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो सितार से संबंध है बंदे हसन का, ऑप्शन डी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, शाहिद परवेज का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? शाहिद परवेज जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो शाहिद परवेज का संबंध है सितार से, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। सितार वादन करते थे शाहिद परवेज, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। देख सकते हैं इनका ये फोटो भी है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उमाशंकर मिश्र का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? अब उमाशंकर मिश्र जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो उमाशंकर मिश्र का संबंध है सितार से ही, यानी कि ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। सितार वादन करते थे, वादन करते थे, सितार बजाते थे उमाशंकर मिश्र। ये देख सकते हैं इनका फोटो भी है उमाशंकर मिश्र का, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। सितार वाद्य यंत्र से संबंधित है उमाशंकर मिश्र। अगला क्वेश्चन है, बुधादित्य मुखर्जी का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? बुधादित्य मुखर्जी जो है, बुधादित्य मुखर्जी इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? इनका भी जो संबंध है वो सितार से ही है। किससे संबंध है? तो सितार वादन ही करते थे, सितार ही बजाते थे बुधादित्य मुखर्जी। इनका भी संबंध किससे है? तो इनका भी संबंध जो है सितार से ही है। ऑप्शन इसका ये हो जाएगा। देख सकते हैं इनका फोटो भी है। अगला क्वेश्चन है, लतीफ़ खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? यानी कि लतीफ़ खां जो थे वो कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो लतीफ़ खां जो थे वो तबला वादन करते थे, तबला बजाते थे, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। ये देख सकते हैं ये लतीफ़ खां जी का फोटो भी है, समझ गए। चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अल्लाह रखा खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? अल्लाह रखा खां जो है इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो अल्लाह रखा खां का संबंध जो है वो तबला से है, तबला बजाते थे अल्लाह रखा खां, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। ये देख सकते हैं ये उस्ताद अल्लाह रखा खां का फोटो है, लेकिन इसमें थोड़ा धुंधला आपको दिख नहीं रहा क्योंकि आपके इत-, इतना ही फोटो उपलब्ध है, वही फोटो आप लोग को दे रहे हैं। फिर भी आप लोग देख सकते हैं, कंफ्यूजन आपका दूर हो जाएगा। तो आपको सिर्फ फोटो इसलिए दिखा रहे हैं ताकि आप लोग क्या होता है ना, बार बार कहीं पर फोटो देख लेते हैं तो कंफ्यूज रहते हैं कि अल्लाह रखा खां है ये या लतीफ़ खां, इसमें आप लोग नाम में कंफ्यूज रहते हैं, तो नाम में कंफ्यूज नहीं रहे, इसीलिए आप लोगों को फोटो भी दिखाते चल रहे हैं। तो अल्लाह रखा खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो तबला से संबंध है अल्लाह रखा खां का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध, ये तो ऊपर ही देख लेते हैं, तो बांसुरी वादन करते थे, बांसुरी बजाते थे हरिप्रसाद चौरसिया, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अमजद अली खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है, यानी कि अमजद अली खां जो है ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे, तो अमजद अली खां जो थे ये सरोद वादन करते थे, सरोद बजाते थे, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। ये देख सकते हैं अमजद अली खां का फोटो भी है। इसी के साथ वीडियो पे कंप्लीट करते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। और देखिए इसमें इतना कम क्वेश्चन इसीलिए बताने क्योंकि नाम में आप लोग हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, नाम में कौ-, कौन किसका नाम है, कौन कौन सा वादन करते थे, इसमें आप लोग कंफ्यूज रहते हैं। इसमें आपको इसमें टोटल बाईस ही क्वेश्चन करवाएं और ये बाईस क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा, समझ गए। जितना क्वेश्चन है वाद्य यंत्र और उनके वादक से संबंधित ये आप लोग को धीरे धीरे करके पूरा करवा देंगे, लेकिन एक साथ अगर करवा देंगे ना तो आप लोग पूरा देख तो लीजिएगा लेकिन समझ नहीं पाएगा। लेकिन अगर आज ये बीस देंगे तो आप लोग इस बीस को पढ़ लीजिएगा और इसका PDF आपको कैसे लेना है वो ऑलरेडी आप लोग को चैनल पर पहले ही बता चुके हैं। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, लेकिन लिंक से अच्छा आप लोग जैसे चैनल को खोलिएगा होम पेज पे जाएगा, पहला वीडियो वही होगा कि आपको PDF STET के लिए कैसे लेना और BPSC के लिए कैसे लेना, समझ गए। चाहे आप लोग किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं ना तो इसका PDF ले सकते हैं। वैसे वो जो स्पेसिफिक syllabus है वो तो STET के लिए BPSC के लिए, लेकिन अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करें तो इसका PDF ले सकते हैं, क्योंकि अगर म्यूजिक में कोई भी एग्जाम आप प्रिपरेशन करें तो उसमें फिक्स है कि इससे फिक्स है कि पाँच से सात नंबर क्वेश्चन का क्वेश्चन आएगा ही, क्योंकि मिनिमम बोल रहे हैं पाँच से सात नंबर का क्वेश्चन, मैक्सिमम दस से बारह नंबर का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, समझ गए। तो उस वीडियो को देख ले, वीडियो को देख लीजिएगा, उसमें बता चुके हैं किस तरह से इसका PDF आपको लेना है, समझ गए। इसमें आपको आज बाईस क्वेश्चन करें और नेक्स्ट वीडियो में इस तरह से बाईस या पच्चीस क्वेश्चन करवाएंगे, इस तरह से आपका पूरा कंप्लीट करवा देंगे। तब तक आप लोग कल तक करवाएंगे इसके आगे के क्वेश्चन को, तब तक आप लोग क्या कीजिएगा इस बाईस क्वेश्चन को जिस भी तरह से हो आप लोग अच्छे से रट करके याद रखिएगा, समझ गए। इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।